नमस्कार दोस्तों, All Exam Guide Guru के यूट्यूब चैनल पर मैं सुजीत पांडे आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों यहां पर आपके लिए 201 क्वेश्चन लेकर आ गए हैं gk के बहुत ही शानदार क्वेश्चन, बार बार आए हुए क्वेश्चन रिवीजन करवा रहे हैं आपका सुपर फास्ट स्पीड में। सोचिए शुरुआत सुबह की इतनी अच्छी हो कि आपको 200 क्वेश्चन तुरंत याद करने मिल जाए तो क्या चाहिए। बिल्कुल सुनते जाइए, पूरे क्वेश्चन अच्छे से याद कर लीजिए। आपके लिए एक लाइन आपने पढ़ ली होगी, हो सकता है कि भाग मत मेहनत करने से मेरे दोस्त, सिर्फ एक साल की मेहनत तुम्हारी पूरी जिंदगी संवार देगी या फिर बिगाड़ देगी। ये दोनों चीजें आप पर निर्भर करती हैं। तो बिल्कुल नहीं भागिए, इस साल मेहनत कर लीजिए। पिछले तीन साल से एग्जाम नहीं हो रहे हैं, अब एग्जाम होंगे तो लाइन से होंगे, स्टेट लेवल के भी और सेंट्रल लेवल के। तो एक साल बिल्कुल पूरी मेहनत कर दो। इसी के साथ वीडियो को लाइक कर दो, मैं आपको दोबारा नहीं बोलूंगा वीडियो को लाइक करने के लिए। सुपर फास्ट क्वेश्चन पढ़ेंगे, 200 क्वेश्चन देखिए कितनी जल्दी आपको करा देता हूं मैं। पहला क्वेश्चन, इतिहास का पिता किसे कहा जाता है? तो हेरोडोटस को इतिहास का पिता कहा जाता है। सिंधु सभ्यता प्रसिद्ध थी किस लिए? तो सुनियोजित शहर हेतु प्रसिद्ध थी। सिंधु सभ्यता के लोगों का व्यवसाय क्या था प्रमुख? तो कृषि थी। सिंधु वासियों का मुख्य फसल कौन सा था? जौ और गेहूं थी। सिंधु सभ्यता का सर्वाधिक पूर्वी और सर्वाधिक पश्चिमी पुरास्थल कौन सा है? तो पूर्वी है आपका आलमगीरपुर, मेरठ उत्तर प्रदेश, तथा पश्चिमी है सुत कांगेडोर बलूचिस्तान में। सिंधु सभ्यता का उत्तरी एवं दक्षिणी पुरास्थल तो मांदा उत्तरी है और दाइमाबाद आपका दक्षिणी है जो कि आपका अहमदनगर महाराष्ट्र में पड़ता है। हड़प्पा सभ्यता के बारे में सबसे पहले जानकारी किसने दी थी? जो चार्ल्स मेसन ने दी थी 1826 ईस्वी में। मोहनजोदाड़ो एवं हड़प्पा की पुरातात्विक खुदाई के प्रभारी कौन थे? तो सर जॉन मार्शल थे। हड़प्पा की सभ्यता थी तो ये कांस्य युगीन सभ्यता कहलाती है। सिंधु सभ्यता की लिपि थी तो भावचित्रात्मक लिपि थी। मिस्र के राजा क्या कहलाते थे? तो फराओ कहा जाता था मिस्र के राजाओं को। खरोष्टी लिपि लिखी जाती थी तो दाएं से बाएं लिखी जाती थी। स्वास्तिक चिन्ह देन है तो सिंधु घाटी सभ्यता की देन है। आर्य मानव ने सर्वप्रथम सीखा क्या? तो आग जलाना सबसे पहले सीखा था आदि मानव ने। आग का आविष्कार हुआ तो पुरा पाषाण काल में आग का आविष्कार हुआ था। सबसे पहले पालतू जानवर बनाया गया था तो कुत्ते को। सिंधु घाटी सभ्यता थी तो आद्य ऐतिहासिक सभ्यता थी। हड़प्पा स्थित है तो रावी नदी के तट पर हड़प्पा स्थित है। सिंधु सभ्यता का प्रमुख बंदरगाह कौन सा था? तो लोथल था। हड़प्पा के लोग अनभिज्ञ थे तो लोहे से अनभिज्ञ थे। हड़प्पा में मिट्टी के बर्तन पर प्रयुक्त रंग कौन सा था? तो लाल रंग था। चावल के साक्ष्य मिलते हैं तो लोथल एवं रंगपुर से चावल के साक्ष्य मिले हैं। सिंधु सभ्यता का सर्वमान्य काल क्या है? तो 2500 से 1750 ईसा पूर्व। मोहनजोदाड़ो स्थित है तो पाकिस्तान में स्थित है मोहनजोदाड़ो। मोहनजोदाड़ो की खोज की किसने? खालदास ने खोज की या राखलदास ने। नर्तकी की कांस की मूर्ति कहां से मिली है? तो ये मोहनजोदाड़ो से ही मिली है। सिंधु सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत कहां से मिली है? विशाल अन्नागार, जहां पर अन्न वगैरह रखते थे, तो मोहनजोदाड़ो से प्राप्त हुआ विशाल अन्नागार। अगला देखिए, मोहनजोदाड़ो खोज 1922 में से प्राप्त प्रमुख स्मारक क्या है? तो वृहद स्नानागार है। मेसोपोटामिया आधुनिक नाम इराक, इराक का पुराना नाम था मेसोपोटामिया का अर्थ क्या है? तो दो नदियों के बीच की भूमि। हड़प्पा की खुदाई हुई थी तो दयाराम साहनी के नेतृत्व में 1921 में हुई थी। सिंधु घाटी के लोग पूजा करते थे तो मातृदेवी की। पुराणों की संख्या कितनी है तो 18 है पुराण। सबसे प्राचीन पुराण कौन सा है तो मत्स्य पुराण सबसे प्राचीन पुराण है। पुराणों के रचयिता किसको माना जाता है तो लोमहर्ष और उग्रश्रवा को माना जाता है। वेदों व वेदांगों की संख्या कितनी है तो क्रमशः चार वेद और छह वेदांग हैं। उपनिषदों की संख्या कितनी है तो 108 उपनिषद हैं। पुराणों का अध्ययन करने वाला पहला मुसलमान कौन था तो अल-बरूनी था। उपनिषद विषय वस्तु है तो दर्शन की विषय वस्तु है। ब्राह्मण ग्रंथ संबंधित है तो ये आपके कर्मकांड से संबंधित है। सबसे प्राचीन वेद कौन सा है तो ऋग्वेद है, उसमें सूक्त कितने हैं तो 1028 सूक्त हैं। गद्य एवं पद्य वाला वेद कौन सा है तो यजुर्वेद गद्य एवं पद्य वाला वेद है। तंत्र मंत्र संग्रहित वेद कौन सा है तो अथर्व वेद में तंत्र और मंत्र दिए गए हैं। भारतीय संगीत का जनक किसे कहा जाता है तो साम वेद को भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है। गायत्री मंत्र लिया गया है तो गायत्री मंत्र को ऋग्वेद से लिया गया है। गायत्री मंत्र के रचनाकार कौन है तो विश्वामित्र गायत्री मंत्र के रचनाकार हैं। गायत्री मंत्र किसको समर्पित है तो ये सावित्री और सूर्य देवता को समर्पित है। गोत्र शब्द मिलता है तो गोत्र शब्द का सबसे पहले अथर्ववेद में उल्लेख किया गया है। भागवत धर्म के प्रवर्तक थे तो कृष्ण भागवत धर्म के प्रवर्तक थे। भक्ति आंदोलन का प्रारंभ किसने किया था तो अलवर के संतों ने किया था। आर्यों की जानकारी का स्रोत क्या है तो ऋग्वेद से आर्यों की जानकारी मिलती है। ऋग्वेद में सर्वाधिक बार वर्णित नदी कौन सी है तो सिंधु नदी सबसे ज्यादा बार वर्णित है ऋग्वेद में। ऋग्वेद में वर्णित सबसे पवित्र नदी कौन सी है तो सरस्वती को सबसे पवित्र नदी कहा गया है ऋग्वेद में। ऋग्वेद में वर्णित प्रमुख देवता कौन से हैं तो इंद्र, जिनका नाम पुरंदर भी यूज किया गया है। इतिहास का ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में है, पुरंदर किस देवता का नाम है तो इंद्र। ऋग्वेद में सबसे बाद निर्मित मंडल कौन सा है? दसवां मंडल सबसे बाद में निर्मित हुआ है। ऋग्वेद में पूर्णतः सोम को समर्पित मंडल कौन सा है तो नौवां मंडल पूर्णतः सोम को समर्पित है ऋग्वेद में। सत्यमेव जयते लिया गया है तो ये मुंडकोपनिषद से लिया गया है सत्यमेव जयते। प्राचीन हिंदू विधि का लेखक कौन है तो मनु को प्राचीन हिंदू विधि का लेखक माना जाता है। ग्रंथों में सबसे प्राचीन कौन सा है तो मनुस्मृति सबसे प्राचीन।
दोस्तों आप क्वेश्चन देख ही रहे हैं कितने शानदार क्वेश्चन है। हमने आपके लिए यही जो क्वेश्चन है आपके एग्जाम, जिस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो ना, उसमें आ सकते हैं gk के क्वेश्चन, और हमने दस हज़ार क्वेश्चन तैयार कर लिए हैं। भारत के सभी एग्जाम में तीस साल से बार बार पूछेगा ये क्वेश्चन है। इसकी हमने बना ली है pdf। अब pdf क्या है, आप मोबाइल पर पढ़ सकते हैं किताब जैसे, पूरी pdf तैयार कर ली गई है। व्हाट्सएप पर आप सभी को pdf मिल जाएगी। दस हज़ार gk mcq है। सोचिए आपने दस हज़ार gk mcq लगा ली तो कितने शानदार आपके जो है gk gs हो जाएगा। ये pdf आप जो है तीन सौ रुपये की है, लेकिन सभी को निन्यानवे रुपये में भी दे रहे हैं। सिर्फ निन्यानवे रुपये में आप सभी को ये pdf मिल जाएगी। और फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम से आप पेमेंट कर सकते हो नीचे दिए गए नंबर पर, और व्हाट्सएप पर आप pdf प्राप्त कर सकते हो। जो भी फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम नहीं चलाता वो अपने दोस्तों से, रिश्तेदारों से, कहीं से भी आप चाहें जहां से रिचार्ज कराते हैं वहां से पेमेंट करके प्राप्त कर सकते हो। आप सोचिए कि आपके मोबाइल रिचार्ज जो मंथली होता है उससे भी कम दाम में हम आपको दस हज़ार क्वेश्चन दे रहे हैं। ये आपको कहीं भी नहीं मिलेंगे, कहीं भी निन्यानवे रुपये में नहीं मिलेंगे ये दस हज़ार gk के क्वेश्चन। तो ज़रूर इसको लीजिए और अपनी gk स्ट्रॉन्ग कीजिए। जिसको भी चाहिए है नीचे दिए गए नंबर पर, ये नंबर आपको पूरे वीडियो भर शो होगा, आप कभी भी कॉल करके व्हाट्सअप करके संपर्क कर सकते हैं।
कॉल ना उठाओ तो व्हाट्सअप कर लेना, ठीक है।
प्राचीन ग्रंथ है। पुस्तक मिताक्षरा के लेखक कौन है? तो विज्ञानेश्वर जी मिताक्षरा के लेखक हैं। महाभारत का अन्य नाम क्या है? तो जय संहिता महाभारत का अन्य नाम है। महाभारत रचना वेद वेद व्यास ने की थी। फारसी के अनुवाद का शीर्षक क्या है? तो फारसी में महाभारत को रज्मनामा कहा गया है। आर्यों का भारत आगमन कब हुआ था? तो पंद्रह सौ ईसा पूर्व से पहले आर्य भारत में आगमन हुए थे, आए थे। आर्य पहले बसे कहां पर? तो पंजाब एवं अफगानिस्तान में आर्य सबसे पहले आके बसे। ऋग्वैदिक आर्यों की भाषा क्या थी? तो संस्कृत ऋग्वैदिक आर्यों की भाषा थी। आर्य लोग भारत आए थे तो मध्य एशिया से आर्य लोग भारत आए थे। शून्यवाद का प्रतिपादक कौन है? तो नागार्जुन शून्यवाद के प्रतिपादक हैं। बुद्ध जन्मे तो बुद्ध लुम्बिनी में जन्मे थे पांच ईसा पूर्व में। बुद्ध की मृत्यु कहां पर हुई थी? तो कुशीनगर में हुई थी चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में। बुद्ध की मृत्यु की घटना को क्या कहा जाता है? तो महापरिनिर्वाण कहा जाता है। बुद्ध के प्रथम गुरु कौन थे? तो अलार कलाम सबसे पहले गुरु थे बुद्ध के। बुद्ध द्वारा गृह त्याग की घटना को क्या कहा जाता है? तो महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है। बुद्ध का प्रथम प्रवचन कहलाता है तो धर्म चक्र प्रवर्तन कहलाता है। बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश दिया था तो सारनाथ में सबसे पहला उपदेश दिया था। बुद्ध के उपदेश, बुद्ध ने उपदेश दिया था तो पाली भाषा में बुद्ध ने उपदेश दिया है। बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश दिए हैं तो श्रावस्ती में सबसे ज्यादा उपदेश दिए हैं। बौद्ध धर्म के त्रिरत्न क्या है? तो बुद्ध, धम्म और संघ, ये त्रिरत्न है बौद्ध धर्म के। बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली सबसे पहली महिला कौन थी? तो गौतमी सबसे पहली महिला थी। प्रथम बौद्ध संगति चौदह ईसा पूर्व में हुई थी, कहां पर? तो ये हुई थी आपकी राजगृह में, अजात शत्रु के काल में हुई थी ये। चतुर्थ बौद्ध संगति कहां पर हुई थी? तो ये कुंडलवन में हुई थी और कश्मीर में हुई थी कनिष्क के समय। बौद्ध संगति का आयोजन स्थल क्रम क्या है? तो सबसे पहले वाली राजगृह, दूसरी वैशाली, तीसरी पाटलिपुत्र और चौथी हुई थी कश्मीर कुंडलवन। बुद्ध के पूर्व जन्म का पर आधारित कथा कौन सी है? तो जातक कथाएं हैं। अजंता की गुफाओं में किस ग्रंथ का चित्रण किया है? तो जातक बौद्धों का पवित्र ग्रंथ है, उसका चित्रण किया गया है। बौद्ध धर्म का प्रमुख ग्रंथ कौन सा है? तो एक और है आपका पिटक। बौद्ध धर्म का पूजा स्थल क्या कहलाता है? तो चैत्य मंडप कहलाता है। बुद्ध चरित्र के लेखक कौन है? तो अश्वघोष ने लिखी है बुद्ध चरित्र। आजीवक पंथ का प्रवर्तक कौन है? तो मक्खली गौशाल है। हिजरी संवत की शुरुआत हुई थी तो 622 ईस्वी में हिजरी संवत की शुरुआत हुई थी। जैन तीर्थकर की जीवनी का उल्लेख क्या है? तो कल्प सूत्र है। महावीर जन्मे थे तो वैशाली में जन्मे थे 540 ईसा पूर्व में। महावीर की मृत्यु पावापुरी में हुई थी तो चार सौ चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में हुई थी। महावीर किस राजघराने में पैदा हुए थे? तो क्षत्रिय थे महावीर। महावीर जी का प्रथम अनुयायी जमाली, तो वो उनका दामाद था। महावीर और बुद्ध दोनों ने उपदेश दिया था कि मगध नरेश बिंबिसार के शासनकाल में दोनों ने उपदेश दिया था, याद रखिएगा। जैन धर्म के त्रिरत्न क्या है? तो सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक आचरण। जैन धर्म के दो संप्रदाय कौन से हैं? तो श्वेतांबर और दिगंबर, ये दो संप्रदाय हैं। जैन धर्म का चरम लक्ष्य क्या है? तो मोक्ष चरम लक्ष्य जैन धर्म का। प्रथम जैन सभा 322 ईसा पूर्व में हुई थी, कहां पर? तो ये पाटलिपुत्र चंद्रगुप्त मौर्य के समय में हुई थी। दूसरी जैन सभा कहां पर हुई थी? तो 512 ईस्वी में वल्लभी के समय देवर्थी क्षमा श्रवण की अध्यक्षता में हुई थी। जैन साहित्य को क्या कहा जाता है? तो आगम कहा जाता है। ईसा मसीह का जन्म कब हुआ था? तो चार ईसा पूर्व।
बेलथेहम में हुआ था।
नामा किसने लिखी थी? तो गुलबदन बेगम ने। हुमायूं का मकबरा कहाँ स्थित है? दिल्ली में स्थित है। हल्दी घाटी युद्ध पंद्रह के पीछे अकबर का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो राणा प्रताप को अपने अधीन लाना। हल्दी घाटी का युद्ध कब लड़ा गया था? तो पंद्रह ईस्वी में लड़ा गया था। सुप्रसिद्ध संगीतज्ञ तानसेन और बैजू बावरा किसके शासनकाल में सुविख्यात थे? तो ये अकबर के शासनकाल में फ़ेमस थे। सम्राट अकबर द्वारा किसको जरी कलम की उपाधि से अलंकृत किया गया था? तो मोहम्मदीन हुसैन को ये उपाधि दी गई थी। सती प्रथा की भर्त्सना करने वाला मुगल सम्राट कौन था? तो अकबर थे। शेरशाह सूरी का मकबरा कहाँ स्थित है? सासाराम बिहार में। शेरशाह ने असरफी रुपया दाम नामक नए सिक्के चलाकर चलवाए। वे जिन धातुओं के बने होते थे तो असरफी सोना, रुपया चांदी और दाम आपका तांबा के बने होते थे। शेरशाह को उनके पिता हसन खान ने एक जागीर के प्रबंधक के रूप में नियुक्त किया था। वह जागीर कौन था? तो उसका नाम था आपका सासाराम या फिर सहसराम। शेर शाह के बचपन का नाम क्या था? तो फरीद खान था। शेर शाह की महानता का द्योतक क्या है? तो प्रशासनिक सुधार। शिवाजी ने मुगलों को किस संधि के द्वारा किलों को हस्तांतरित किया? तो पुरंदर की संधि हुई थी। शाहजहां ने किस शहर को में मोती मस्जिद बनवाई? तो आगरा में मोती मस्जिद बनवाई। शाहजहां के काल में कौन यूरोपीय भारत आया था? तो पीटर मुंडी भारत आया था। वर्ष 1526 ईस्वी में लड़ी गई पानीपत की पहली लड़ाई में बाबर ने कौन, बाबर से कौन पराजित हुआ था? तो इब्राहिम लोदी पराजित हुआ था। लंदन में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के गठन गठन के समय भारत में बादशाह कौन था? तो अकबर बादशाह था। रामचरितमानस के लेखक तुलसीदास किसके शासनकाल से संबंधित है? तो अकबर के शासनकाल से संबंधित है। राजा बीरबल की उपाधि किसे दी गई है? तो महेश दास को दी गई है। राजपूताना के राज्यों में से किन एक ने अकबर की संप्रभुता स्वीकार नहीं की? तो मेवाड़ ने अकबर की संप्रभुता स्वीकार नहीं की। मेवाड़ से युद्ध तथा चित्तौड़ की संधि किसके शासनकाल की महत्वपूर्ण उपलब्धि है? तो ये जहांगीर के शासनकाल की महत्वपूर्ण उपलब्धि है। मुमताज़ महल का असली नाम क्या था? तो अर्जुमंद बानो बेगम था। मुगलों ने नवरोज या नौरोज का त्यौहार कहाँ से ग्रहण किया था? तो पारसियों से ग्रहण किया था। मुगल सम्राट औरंगज़ेब कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? तो वीणा बजाते थे। मुगल सम्राट अकबर के समय प्रसिद्ध चित्रकार कौन था? तो दसवंत बहुत प्रसिद्ध चित्रकार था। मुगल वंश का संस्था संस्थापक कौन था? तो मुगल वंश का संस्थापक बाबर था। अच्छा, कमेंट करके मुगल वंश के टॉप पांच, मतलब बाबर से स्टार्ट कीजिए, सभी के नाम बताइए। पांच मुगल साम्राज्य सम्राट के नाम। मुगल प्रशासन व्यवस्थाओं में मनसबदारी प्रणाली को किसने प्रारंभ किया था? तो अकबर ने प्रारंभ किया था। मुगल प्रशासन में जो है मुहतसी था, तो लोक आचरण अधिकारी का नाम था मुहतसी। मुगल प्रशासन में मदद ए मास इंगित करता था, तो विद्वानों को दी जाने वाली राजस्व मुक्त भूमि। मुगल प्रशासन में ज़िले को किस नाम से जाना जाता था? तो सरकार नाम से जाना जाता था। मुगल चित्रकारी ने किसके शासनकाल में पराकाष्ठा या चरम संकीर्ण प्राप्त किया? तो जो जहांगीर था वो चित्रकार का बहुत बड़ा प्रेमी था, याद रखिएगा। मुगल काल में किस बंदरगाह को बाबुल मक्का या मक्का का द्वार कहा जाता था? तो सूरत को कहा जाता था। मुगल काल की राजभाषा कौन सी थी? तो फारसी मुगल काल की राजभाषा थी। मयूर सिंहासन तख्ते ताउस पर बैठने वाला अंतिम मुगल बादशाह कौन था? तो मोहम्मद शाह रंगीला। भारत में बीबी का मकबरा स्थित है तो औरंगाबाद में स्थित है। भारत में ग्रांड ट्रंक रोड किसने बनवाई है? तो ग्रांड ट्रंक या जीटी रोड शेर शाह सूरी ने बनवाई है। भारत में मुगल शासक अपने पर जो है जहीरुद्दीन मोहम्मद ने क्या नाम रखा था? तो बाबर ने जहीरुद्दीन मोहम्मद का नाम बाबर था। भारत के इतिहास के संदर्भ में अब्दुल हमीद लाहौरी कौन था? तो ये शाहजहां के शासनकाल में एक राजकीय इतिहासकार था। बाबर मूल रूप से कहाँ का शासक था? तो फरगना का शासक था। बाबर ने पहली बार पश्चिम से कहाँ होकर भारत में प्रवेश किया? तो पश्चिम से बंग, जो है पंजाब में होकर भारत में प्रवेश किया। फैजी किसके दरबार में रहा? तो अकबर के दरबार में रहा। फतेहपुर सीकरी स्थित लाल पत्थर से निर्मित शेख सलीम चिश्ती के मकबरे को किसने संगमरमर का कार्य कराया था? तो जहांगीर ने संगमरमर का कार्य करवाया था। प्रसिद्ध संगीतज्ञ तानसेन का मकबरा कहाँ है? तो ग्वालियर में स्थित है। प्रसिद्ध मुस्लिम शासिका चांद बीबी जिसने जो है बरार को अकबर को सौंपा था, किस राज्य से संबंधित थी? तो ये अहमदनगर से संबंधित थी। पानीपत के युद्ध में बाबर की जीत का मुख्य कारण क्या था? तो उसकी सैन्य कुशलता। पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? तो 21 अप्रैल 1526 में हुआ था। पटना को प्रांतीय राजधानी किसने बनाया था? तो शेरशाह ने पटना को प्रांतीय राजधानी बनाया था। पटना का पुराना नाम कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, पटना का पुराना नाम क्या था? धर्मत का युद्ध अप्रैल सोलह किसके बीच लड़ा गया था? तो औरंगजेब और दारा शिकोह के बीच में लड़ा गया था। दीन इलाही नामक नया धर्म किसने शुरू किया था? तो अकबर ने शुरू किया था। दिल्ली के लाल किले का निर्माण किसने कराया था? तो शाहजहां ने कराया था। दिल्ली की प्रसिद्ध जामा मस्जिद का निर्माण किसने कराया? तो शाहजहां ने। दिल्ली का पुराना किला किसने बनवाया था? तो शेर शाह ने। दक्षिण में किसने शास, किसके शासन में मुगल साम्राज्य तमिल राज्य क्षेत्र तक फैला? तो औरंगजेब के शासन में फैला था। जाप्ती प्रणाली किसकी उपज थी? तो शेरशाह की उपज थी। जहांगीर को कहाँ दफनाया गया? तो लाहौर में दफनाया गया। जहांगीर के निर्देश पर किसने अबुल फजल की हत्या की थी? तो वीर सिंह बुंदेला ने अबुल फजल की हत्या की थी। जहांगीर के दरबार में पक्षियों का सबसे बड़ा चित्रकार कौन था? तो मंसूर था। ग्रैंड ट्रंक सड़क जोड़ती है तो कलकत्ता से अमृतसर को जोड़ती है। गुलबदन बेगम पुत्री थी तो बाबर की पुत्री थी। गुरु अर्जुन देव समकालीन थे तो ये जहांगीर के समकालीन थे। गुजरात विजय की यादगार में अकबर ने किसका निर्माण कराया था? तो बुलंद दरवाजे का निर्माण कराया था। कौन सा मकबरा द्वितीय ताजमहल कहलाता है? तो राबिया उद्दौरानी का मकबरा या बीबी का मकबरा। कौन अंतिम मुगल सम्राट थे? तो बहादुर शाह द्वितीय। किसमें हिंदू तथा ईरानी वास्तुकला का सर्वप्रथम समन्वय देखने को मिलता है? तो शेर शाह के मकबरे में मिलता है हिंदू और ईरानी वास्तुकला का समन्वय। किसने मुगल साम्राज्य की राजधानी आगरा से दिल्ली स्थानांतरित कर ली थी? तो शाह शाहजहां ने। किसने मुगल काल में ऐतिहासिक विवरण लिखा? तो गुलबदन बेगम ने मुगल काल का ऐतिहासिक विवरण लिखा है। किसने चौसा की लड़ाई पंद्रह ईस्वी में हुमायूं को पराजित किया? तो शेरशाह ने। किसने अकबर का जी, की जीवन गाथा लिखी? तो अबुल फजल ने लिखी। किसने अकबर की कब्र खोदकर उसकी हड्डियों को जला दिया? तो राजा राम ने जला दिया था। किसके समय में मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्मावत की रचना की? तो शेरशाह के समय में।
किस सुल्तान ने पहले हजरत ए आला की उपाधि अपनाई, बाद में सुल्तान की? तो शेर शाह सूरी ने। किस सिख गुरु ने मृत्यु के लिए औरंगज़ेब को जिम्मे, किस सिख गुरु के मृत्यु के लिए औरंगज़ेब जिम्मेदार है? तो गुरु तेग बहादुर की मृत्यु के लिए। किस वर्ष वैसाखी के दिन 13 अप्रैल को गुरु गोविंद ने खालसा पंथ की नींव रखी थी? सोलह सौ निन्यानवे में खालसा पंथ की नींव रखी थी। किस राजपूत वंश ने अकबर के सामने समर्पण नहीं किया? तो सिसोदिया वंश ने अकबर के सामने समर्पण नहीं किया। किस युद्ध से भारत में मुगल राज्य की नींव पड़ी थी? तो पानीपत का प्रथम युद्ध था, तब से मुगल साम्राज्य की नींव पड़ी थी। किस युद्ध को जीतने के बाद शेर शाह ने दिल्ली में अफगान सत्ता की स्थापना की? तो बिलग्राम के युद्ध के बाद। किस मुसलमान विद्वान का हिंदी साहित्य के लिए महत्वपूर्ण योगदान है? तो अब्दुल रहीम खान खाना का महत्वपूर्ण योगदान है हिंदी के लिए। किस मुगल सम्राट ने सैयद भाइयों को हराया था? तो मोहम्मद शाह ने हराया था। किस मुगल शासक ने भारत की वनस्पति और प्राणी जगत, ऋतुओं और फलों का विशद विवरण अपनी दैनंदिनी या डायरी में लिखा है? तो ये बाबर ने लिखा था। किस मुगल शासक ने दो बार शासन किया? तो हुमायूं ने दो बार शासन किया। किस मुगल शासक को पहले आगरा में दफनाया गया, बाद में उसकी एक अफगान विधवा शव को काबुल ले गई और वहीं एक बाग में दफना दिया? तो बाबर की जो है, बाबर को दो बार दफनाया गया था। किस मुगल शासक को आलमगीर कहा जाता था? तो औरंगज़ेब को आलमगीर कहा जाता था। किस मुगल शासक का दो बार राज्याभिषेक हुआ? तो औरंगज़ेब का हुआ था। किस मुगल बादशाह ने जजिया नामक कर पुनः लगा दिया था? तो औरंगज़ेब ने। किस मुगल बादशाह ने अपनी आत्मकथा फारसी में लिखी? तो जहांगीर ने लिखी थी। किस मुगल शासक को वजीर गाजीउद्दीन ने दिल्ली में दाखिल होने नहीं दिया? तो शाह आलम द्वितीय को दाखिल होने नहीं दिया। जो है शाह आलम द्वितीय ने दाखिल होने नहीं दिया। किस मुगल बादशाह को ज़िंदा पीर कहा जाता था? तो औरंगज़ेब को ज़िंदा पीर कहा जाता था। किस मुगल बादशाह को दुर्भाग्यवश व्यंग करते हुए लेन पूल ने लिखा कि वह जीवन भर ठोकरें खाता रहा और ठोकर खाकर ही उसकी जीवन का अंत हो गया, तो हुमायूं के लिए कहा था लेन पूल ने। किस मुगल बादशाह की मृत्यु दीन पनाह पुस्तकालय की सीढ़ियों से गिरकर हुई? तो हुमायूं की मृत्यु हुई, हुमायूं की, और हुमायूं के लिए ये कहा गया था कि जीवन भर ठोकरें भी खाता रहा और मृत्यु भी ठोकर खाकर गिरने से हुई। किस मध्यकालीन भारतीय शासक ने पट्टा एवं कबूलियत की प्रथा प्रारंभ की? तो शेरशाह ने प्रारंभ की। किस बादशाह के अंतर्गत मुगल सेना में सर्वाधिक हिंदू सेनापति थे? औरंगज़ेब के समय। किस इतिहासकार ने शाहजहां के शासनकाल को मुगल काल का स्वर्ण युग कहा? तो ए एल श्रीवास्तव ने कहा। किस इतिहासकार ने अकबर द्वारा प्रतिपादित दीन इलाही को एक धर्म कहा है? तो अबुल फजल ने दीन इलाही को एक धर्म कहा है।
ईसा मसीह को सूली पर चढ़ाया गया था कब? तो 33 ईस्वी में शुक्रवार को रोमन गवर्नर पोंटियस द्वारा चढ़ाया गया था। मगध की राजधानी थी तो मगध की राजधानी आपकी गिरिब्रज राजगृह। सोलह महाजनपदों की सूची उपलब्ध है तो ये अंगुत्तर निकाय में सोलह महाजनपदों के बारे में उल्लेख किया गया है। शिशुनाग वंश का संस्थापक कौन था? तो शिशुनाग शिशुनाग वंश का संस्थापक था। पाटलिपुत्र की स्थापना किसने की थी? तो उदयन ने पाटलिपुत्र की स्थापना की थी। पाटलिपुत्र बसा है तो गंगा सोन के संगम पर बसा है। हर्यक वंश का संस्थापक था तो बिंबिसार था।
अमित्र घात के रूप में प्रसिद्ध था तो बिंदुसार को अमित्र घात कहा जाता था। जनपद अवंती की राजधानी क्या थी? तो उज्जैन जनपद अवंती की राजधानी थी। नंद वंश का अंतिम शासक कौन था? तो घनानंद, धनानंद नंद वंश का अंतिम शासक था। भारत का सर्वप्रथम, भारत पर सर्वप्रथम आक्रमण किसने किया था? तो ईरान ने सबसे पहले भारत पर आक्रमण किया था। भारत पर आक्रमण 326 ईसा पूर्व करने वाला पहला विदेशी शासक कौन था? सिकंदर ने सबसे पहले आक्रमण किया था। सिकंदर और पोरस के बीच की का युद्ध क्या कहलाता है? तो हाइडेस्पीज या वितस्ता का युद्ध कहलाता है सिकंदर पोरस का युद्ध। सिकंदर की मृत्यु कब हुई थी? 323 ईसा पूर्व में बेबीलोन में मृत्यु हुई थी। मौर्य वंश का संस्थापक कौन था? तो चंद्रगुप्त मौर्य मौर्य वंश का संस्थापक था। मौर्य वंश की जानकारी मिलती है तो विष्णु पुराण से मौर्य वंश की जानकारी मिलती है। सुदर्शन झील का निर्माण हुआ था तो चंद्रगुप्त मौर्य ने इसका निर्माण कराया था। चंद्रगुप्त अनुयायी था तो जैन धर्म का अनुयायी था चंद्रगुप्त। चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु और महामंत्री कौन थे? तो चाणक्य थे। भारत का मैकियावेली कहा जाता है तो चाणक्य को भारत का मैकियावेली कहा जाता है। चाणक्य जो कि विष्णुगुप्त या कौटिल्य नाम से भी फ़ेमस थे, रचित अर्थशास्त्र पुस्तक किसके ऊपर है? तो प्रशासन के ऊपर है अर्थशास्त्र पुस्तक। चंद्रगुप्त के, चंद्रगुप्त ने जैन धर्म की शिक्षा ली थी तो भद्रबाहु से जैन धर्म की शिक्षा ली थी। चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आने वाला प्रसिद्ध यूनानी कौन था? तो मेगास्थनीज, जिसकी पुस्तक है जो पूछी जाती है एग्जाम में, इंडिका नाम की पुस्तक लिखी है। चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु कब हुई थी? तो दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व में श्रवणबेलगोला कर्नाटक में उपवास के द्वारा हुई थी। अपने जीवन के अंतिम दिनों में जैन धर्म को अपनाया था तो चंद्रगुप्त मौर्य ने अपनाया था। इसका उन्होंने किसमें उल्लेख है? तो शिलालेख का प्रचलन प्रारंभ किया। हाँ, ये अलग अलग क्वेश्चन है। अपने जीवन के अंतिम दिनों में जैन धर्म को अपनाया था चंद्रगुप्त मौर्य ने अपनाया था। और शिलालेखों का प्रचलन प्रारंभ किसने किया था? तो अशोक ने शिलालेखों का प्रचलन प्रारंभ किया था। अशोक ने धम्म स्वीकार किया था तो कलिंग युद्ध दो सौ इकसठ ईसा पूर्व के बाद। अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए श्रीलंका किसको भेजा था? तो महेंद्र और संघमित्रा को श्रीलंका भेजा था। अशोक का राजाभिषेक हुआ था तो दो सौ उनहत्तर ईसा पूर्व में अशोक का राजाभिषेक हुआ था। अशोक का सबसे लंबा स्तंभ कौन सा है? तो सातवां स्तंभ अशोक का सबसे लंबा स्तंभ है। अशोक का नाम अशोक है तो मास्की आंध्र प्रदेश व गुर्जरा मध्य प्रदेश के अभिलेख में। अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बताया तो ये भ्राम्बू स्तंभ लेख जो कि जयपुर में है, बैराट राजस्थान में, उसमें बताया है। कलिंग युद्ध की विजय तथा क्षतियों का वर्णन मिलता है तो अशोक के शिलालेख नंबर तेरह से। सांची का स्तूप बनवाया था तो अशोक ने बनवाया था। श्रीनगर की स्थापना किसने की थी? तो अशोक ने ही श्रीनगर की स्थापना की थी। अशोक के अभिलेखों की खोज पंद्रह सत्रह सौ पचास ईसा में सर्वप्रथम किया था तो टी फेंथलर ने सबसे पहले की थी। अशोक ने अशोक के अभिलेखों को सर्वप्रथम पढ़ा था जेम्स प्रिंसेप ने अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में। मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन कई बार पूछा है कि अशोक के अभिलेखों को सबसे पहले किसने पढ़ा था? जेम्स प्रिंसेप नाम याद रखना। अशोक की मृत्यु कब हुई थी? तो दो सौ बत्तीस ईसा पूर्व में अशोक की मृत्यु हुई थी। हरिषेण का इलाहाबाद प्रशस्ति लेख जानकारी देता है तो ये समुद्रगुप्त के बारे में जानकारी देता है। मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था? तो बृहदत्त था। शुंग वंश की नींव किसने डाली थी? तो पुष्यमित्र शुंग ने शुंग वंश की नींव डाली थी। भरहुत स्तूप का निर्माणकर्ता कौन है? तो पुष्यमित्र शुंग ने भरहुत स्तूप का निर्माण कराया है। शुंग वंश का अंतिम शासक था तो देवभूति। भारतीय सीमा में प्रवेश करने वाला प्रथम यवन शासक कौन था? तो डेमेट्रियस प्रथम सबसे पहले आया था, यवन शासक था। डेमेट्रियस को पराजित किया था तो पुष्यमित्र शुंग ने पराजित किया था। पुष्यमित्र शुंग की ने अश्वमेध यज्ञ कराया, कितनी बार? तो दो बार कराया है। सातवाहन वंश की स्थापना किसने की थी? तो सिमुख ने सातवाहन वंश की स्थापना की थी। दस राज युद्ध मतलब दस राजाओं का युद्ध लड़ा गया था तो ये परुष्णी रावी नदी के तट पर लड़ा गया था। भारत में सर्वप्रथम सोने के सिक्के किसने चलाए थे? तो हिंद यूनानियों ने सबसे पहले चलाए थे। शुद्ध सोने के सिक्के किसने चलाए थे? कुषाणों ने शुद्ध सोने के सिक्के चलाए थे। सर्वाधिक स्वर्ण मुद्रा जारी कब हुई थी? तो गुप्त काल में सबसे ज्यादा स्वर्ण मुद्रा जारी हुई थी। सीसा का सिक्का किसने चलाया था? सातवाहनों ने सीसा का सिक्का चलवाया था। चांदी का सिक्का सर्वप्रथम किसने चलवाया था? तो चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य ने चांदी का सिक्का चलवाया था। रुपए का सिक्का भारत में पहली बार ढाला गया था तो शेरशाह सूरी के काल में ढाला गया था। आना का सिक्का चलाया था तो आना चलाया था शाहजहां ने। कुषाण वंश का संस्थापक कौन था? तो कुजुल कटफिसिस कुषाण वंश का शासक था। बुद्ध की खड़ी प्रतिमा बनी है, बनी थी सबसे पहले तो कुषाण काल में बनी थी। कुषाण वंश का प्रसिद्ध शासक था तो कनिष्क कुषाण वंश का सबसे प्रसिद्ध शासक था। कनिष्क की पहली राजधानी क्या थी? तो पुरुषपुर कनिष्क की सबसे पहली राजधानी थी। कनिष्क की दूसरी राजधानी क्या बनाई थी? तो मथुरा को दूसरी राजधानी बनाया था कनिष्क ने। शक संवत चलाया चलाया था तो कनिष्क ने चलाया था और अठहत्तर ईस्वी में चलाया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया शक संवत को लेके। मूर्तियों का निर्माण हुआ था तो कुषाण काल में मूर्तियों का निर्माण हुआ था। मंदिर का निर्माण हुआ था तो गुप्त काल में मंदिर का निर्माण हुआ था। श्री गुप्त गुप्त वंश का शासक था। मंदिर निर्माण कला में विमान शैली का प्रचलन हुआ था तो चोल वंश के शासनकाल में विमान शैली आई थी। दशमलव प्रणाली का जन्म कब हुआ था? तो गुप्त काल में दशमलव प्रणाली का जन्म हुआ था। राष्ट्रीय पंचांग आधारित है तो शक संवत पर आधारित है। चरक थे, चरक एक आयुर्वेद के जनक माना जाता है चरक को। सिल्क मार्ग को प्रारंभ किया था, आरंभ किया था तो कनिष्क ने सिल्क मार्ग को आरंभ किया था। कुषाण वंश का अंतिम शासक कौन बचा था? तो वसुदेव था कुषाण वंश का अंतिम शासक। गुप्त वंश की जानकारी मिलती है तो वायु पुराण में गुप्त वंश के बारे में जिक्र किया गया है। समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन किसने कहा था? तो विंसेंट आर्थर स्मिथ ने भारत का नेपोलियन कहा था समुद्रगुप्त को। सिक्कों का, सिक्कों पर वीणा बजाते हुए स्थित किसकी फोटो है? तो समुद्रगुप्त की है। भारत का बिस्मार्क है तो वल्लभ भाई पटेल को भारत का बिस्मार्क कहा जाता है। भारत का आइंस्टाइन कहा जाता है तो नागार्जुन को भारत का आइंस्टाइन कहा जाता है। भारत का मिल्टन कौन है? तो अश्वघोष को भारत का मिल्टन कहा जाता है। ईरान का नेपोलियन कौन है? तो नादिर शाह को ईरान का नेपोलियन कहा जाता है। समुद्रगुप्त का दरबारी कवि था तो हरिषेण समुद्रगुप्त का दरबारी कवि था। प्रसिद्ध चीनी बौद्ध यात्री फायांग आया था तो चंद्रगुप्त द्वितीय के काल में आया था, पांचवी शताब्दी की यह बात है। चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य ने अपनी दूसरी राजधानी किसको बनाया था? तो उज्जैन को दूसरी राजधानी बनाया था। विक्रम संवत प्रारंभ हुआ था तो अंठावन ईसा पूर्व से विक्रम संवत प्रारंभ हुआ।
गुप्तकालीन रजत एवं स्वर्ण मुद्राओं का नाम क्रमशः क्या है? तो रजत मुद्राएं थी रुपयक और स्वर्ण, रूपक और स्वर्ण मुद्राएं थी दीनार। नालंदा विश्वविद्यालय का संस्थापक कौन था? तो कुमारगुप्त था। नालंदा विश्वविद्यालय को ध्वस्त किया तो बख्तियार खिलजी ने, मोहम्मद गौरी का सेनापति था जो कि। विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी तो धर्मपाल ने 770 से 810 ईस्वी की बात है। मेहरौली में स्थित राजा चंद्र के लोह स्तंभ को बनवाया था तो चंद्रगुप्त द्वितीय ने बनवाया था। गंगोई कोट कहा जाता था तो गंगई कोट या गंगोई कोट ये राजेंद्र प्रथम को कहा जाता था, गंगा पर विजय प्राप्त करने वाला। गुप्त काल की राजकीय भाषा थी तो संस्कृत थी। भारतीय इतिहास का स्वर्ण युग कहा जाता था तो गुप्त काल को। गुप्त वंश का अंतिम शासक कौन था? तो विष्णुगुप्त था। वर्धन साम्राज्य का संस्थापक कौन था? तो पुष्यभूति था। पुष्यभूति वंश का संस्थापक कौन था? तो नरवर्धन था। हर्षवर्धन ने अपनी राजधानी थानेश्वर से कहाँ स्थापित कर ली थी? तो कन्नौज स्थापित कर ली थी। भूमि देने की सामंती प्रथा को प्रारंभ किया था तो हर्षवर्धन ने। चीनी यात्री हेनसंग किसके शासनकाल में भारत आया था? तो हर्षवर्धन के शासनकाल में 606 से लेकर छह ईस्वी में। हेनसांग द्वारा लिखित पुस्तक है तो सी यू की हेनसांग ने लिखी है पुस्तक। यात्रियों में राजकुमार कहा जाता था तो हेनसांग को यात्रियों में राजकुमार कहा जाता था। नीति का पंडित और शाक्य मुनि किसे कहा जाता था? तो हेनसांग को कहा जाता था। हर्षवर्धन का दरबारी कवि कौन था? तो बाणभट्ट था। पुलकेशिन द्वितीय ने हर्षवर्धन को 334 ईसा में पराजित किया। कहां पर? तो नर्मदा नदी के तट पर हराया था। हर्षवर्धन प्रत्येक पांच वर्ष बाद धार्मिक सम्मेलन करता था तो प्रयाग में करता था। हर्षवर्धन के भू राजस्व का दर क्या था? एक बटे छह भू राजस्व दर वसूलता था। पल्लव वंश का संस्थापक कौन था? तो सिंह विष्णु था। पल्लवों की राजधानी क्या थी? तो कांचीपुरम, तमिलनाडु। और ये रहा आज का आखिरी क्वेश्चन, नटराज की मूर्तियां हैं तो ये चोल काल की है नटराज की मूर्ति। चलिए दोस्तों, सुपर फास्ट, मुझे नहीं लगता कि इतनी जल्दी इतने सारे क्वेश्चन और इतने अच्छे सिलेक्टेड क्वेश्चन आपको कोई भी कराता होगा। यदि आपको ऐसे ही वीडियो चाहिए तो कमेंट में पार्ट दो लिख दो, पार्ट दो इसका आपको मिल जाएगा 200 क्वेश्चन का सुपर फास्ट। ऐसे ही प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, दोस्तों को भेजिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आग लगा दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए। यदि आपको ऐसे ही रिवीजन करना है कम समय में, बिल्कुल सुबह उठो और 200 क्वेश्चन मिल जाएंगे। लेकिन प्लीज़ वीडियो को भेजना है आपको, जितने ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को भेजो, जितना ज़्यादा शेयर करो। आपसे बस यही उम्मीद है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो, बहुत बहुत धन्यवाद।